आज यानी कि 16 दिसंबर से खरमास की शुरुआत हो गई है। आज से सभी धार्मिक और नई शुरुआत वाले काम बंद हो जाएंगे। साथ ही शादी विवाह पर भी एक महीने के लिए रोक लग गई है। ज्योतिषचार्य के अनुसार खरमास में शुभ और मांगलिक कार्य नहीं किए जाते हैं। पटना के मशहूर ज्योतिषविद डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी के अनुसार 15 जनवरी की सुबह सूर्य के मकर राशि में प्रवेश करने के बाद खरमास समाप्त होगा और शुभ कामों की शुरुआत भी होगी। हालांकि खरमास में पितृपिंडदान का खास महत्व है। पटना के ज्योतिषविद डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी के अनुसार आज यानी कि 16 दिसंबर को सूर्य देर रात रात के एक बजकर एक मिनट पर धनु राशि में प्रवेश कर चुके हैं। सूर्य के धनु राशि में प्रवेश करते ही खरमास का आरंभ हो गया है। 15 जनवरी को पौष शुक्ल चतुर्थी की सुबह आठ बजकर बयालीस मिनट पर सूर्य के मकर राशि में प्रवेश होने के साथ ही खरमास समाप्त हो जाएगा। इस दिन संक्रांति का पुण्य काल पूरे दिन रहेगा। इसके साथ ही मकर संक्रांति के बाद सभी तरह के मांगलिक कार्यों की शुरुआत हो जाती है। डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी बताते हैं कि खरमास के दौरान भले ही मांगलिक कार्यों पर प्रतिबंध रहता है, लेकिन भगवान विष्णु की विधि पूर्वक पूजा पाठ करने से विष्णु के साथ माता लक्ष्मी भी अत्यंत प्रसन्न होती है और घर में धन वर्षा का लाभ बनता है। खरमास के पूरे महीने लोगों को विष्णु सहस्त्रनाम, पुरुष सूक्त, सत्यनारायण कथा, भागवत पाठ, आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करना चाहिए। साथ ही भगवान भास्कर को अर्घ, गरीब असहाय को अन्न, वस्त्र का दान, गौ सेवा, बड़े बुजुर्गों की सेवा, ब्राह्मण को अन्न दान करने से कई गुना पुण्य का फल मिलता है। इस दौरान विवाह, गृह प्रवेश, वाहन की खरीदारी, संपत्तियों का क्रय विक्रय, मुंडन संस्कार जैसे शुभ कार्य वर्जित होते हैं। ऐसे कामों को भूल कर भी ना करें। पटना से Local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।